Hello everyone, welcome back. एक latest vacancy अपडेट्स आई हुई है जो कि Institute of Company Secretaries of India ने वैकेंसी निकाली है, ठीक है। बट ये पोस्ट कंपनी सेक्रेटरीज़ के लिए नहीं है, ठीक है। तो ये बेसिकली जो है एम बी एस और जिन्होंने PGDBM किया हुआ है, ये उनके लिए वैकेंसीज़ है। तो आगे हम देख लेते हैं। तो अगर कोई सोच रहा है कि ये कंपनी सेक्रेटरीज़ के लिए या चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के लिए वैकेंसी है तो ये उनके लिए पोस्ट नहीं है, ठीक है। अच्छा, ये पोस्ट में आपको दिया क्या जाएगा, 50,000 पर मंथ का रेमुनरेशन है और बेसिकली ये जो पोस्ट है ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है, ठीक है। और फिर कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू कर दिया जाएगा on a time to time basis. और अगर आप इसके लिए एलिजिबल होंगे तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो पोस्ट है वो मैं आपको बता देता हूँ पोस्ट किस चीज़ की है। अगर आप कहेंगे तो डिस्क्रिप्शन में इसका मैं लिंक भी शेयर कर दूंगा, ठीक है। सो, जो प्लेस ऑफ पोस्टिंग रहेगी वो आपकी न्यू Delhi रहेगी। बेसिकली अगर मैं न्यू Delhi में भी आपको बताऊं तो मोस्ट प्रोबेबली लोधी रोड आपका जो है ICSI का एक्चुअली हेडक्वार्टर वहीं है, तो आपको वहाँ पर प्लेसमेंट आपका हो जाएगा। और देखिए जो मैं आपको बता रहा था कि जो बेसिकली ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है और आपको पहले एक साल के लिए अपॉइंट किया जाएगा, फिर परफॉर्मेंस के देखते हुए आपका कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू किया जा सकता है, ठीक है। बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की, तो आपके पास MBA, PGDBM, post graduate degree, PG diploma, ये सारी चीज़ें जो आप मेंशन करी हुई है, देखिए, ठीक है ना, कहीं भी इसमें कंपनी सेक्रेटरी की बात नहीं है। और अगर आप नहीं जानते हैं कि ICSI क्या है तो देखिए एक स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से पास होकर ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है, वो एक तरीके से आपके लिए वैकेंसी लेकर आई है, ठीक है। तो जो आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसमें 4 साल या उससे ज़्यादा का एक्सपीरियंस मांगा है। और अगर आप इस क्राइटेरिया में फॉल करते हैं तो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। अगर अब हम बात करें आपका जो, जिसको हम जेडी बोलते हैं, जॉब डिस्क्रिप्शन क्या-क्या रहेगा, वो इसमें चेक कर सकते हैं कि आपको जो, जो भी जैसे हमारा Institute of Company Secretaries of India, मतलब बेसिकली कंपनी सेक्रेटरीज के प्रोफेशन से जो भी रिलेटेड इनके टेलीग्राम है, इंस्टाग्राम है, इनका यूट्यूब है, इनका लिंक्डइन है, वो सारी चीज़ें को मैनेज करना, उसमें जितना ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांड का प्रमोशन करना, वो सारी चीज़ें आपका संभालने का काम इसमें रहने वाला है, ठीक है ना। तो जैसे आप देख सकते हैं कि सोशल मीडिया के अकाउंट्स को मैनेज करना, कंटेंट को क्रिएट करना, डिज़ाइन करना, डिजिटल एडवर्टीज़मेंट, वेबसाइट में किस तरीके से उसको बेटर किया जा सकता है, वो सारी चीज़ें आप, आपके प्रोफेशन से रिलेटेड है, तो आपको ज़्यादा उसमें समझ में आ रहा होगा। फिर कुछ जो भी पिक्चर्स फ़ोटोज़ डलती हैं उसको एक तरीके से मैनेज करना, वो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। और बाकी जो एक स्किल्स जो कि रिक्वायर्ड है वो सारी चीज़ें इधर मेंशन करी हुई है। अब आपको करना क्या है तो देखिए लास्ट डेट अगर मैं आपको बताऊं तो 18 अक्टूबर को ये एप्लीकेशन क्लोज हो जाएगी और आपको कुछ कोई फीस नहीं देनी इसके लिए, ठीक है। नो फीस, कोई फीस नहीं देनी, कोई आपका एग्जामिनेशन नहीं है, सिर्फ आपको इस ऑनलाइन एप्लीकेशन के थ्रू इस लिंक से क्लिक करके आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सो बाकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन बेसिक सी चीज़ें हैं, वो आप की राउंड ऑफ करना है, वो सब आप पढ़ ही सकते हैं, आपको देख लेंगे, उसमें ऐसा कुछ बताने लायक नहीं है। देखिए यहाँ पर ये लिंक दिया हुआ है, इससे आप अपने पेज को फुलफिल कर सकते हैं। अपना रिज्यूमे, फोटोग्राफ, सिग्नेचर वगैरह जरूर कैरी आउट करिएगा, जिससे उसको आसानी से आप अटैच कर सकें। बाकी इनकेस अगर कोई आपको डाउट है तो आप मुझसे भी कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, या फिर आप इस मेल आईडी पर भी मेंशन करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो होप सो मतलब मैंने आपको सब कुछ बता दिया है इससे रिलेटेड। यहाँ पे eligibility ठीक है, okay, thank you so much. मिलते हैं एक अलग वीडियो में। Thank you so much.